दोस्तों नमस्कार, Bhartiya Rail Yatri चैनल पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज जिस रेलवे लाइन के बारे में हम लोग जानने वाले हैं वो है वर्धा नांदेड़ रेलवे लाइन, और इसे Nanded Yavatmal Wardha railway line भी बोला जाता है। तो वो आप देख पा रहे होंगे, ये है वो रेलवे लाइन। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि नांदेड़ आपको दिख रहा है, और साथ ही जब आप आगे बढ़ते हैं तो आपको यहाँ पे यवतमाल भी देखने को मिलता है। यवतमाल से जब आप आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे आपको वर्धा रेलवे लाइन देखने को मिलता है, जहाँ पे ऑलरेडी कई सारी लाइनें आ रही हैं। यह रेल रेलवे लाइन बनने से चार रेलवे लाइन वर्धा से कनेक्ट हो जाएगी। तो आइए देखते हैं ये रेलवे लाइन कितना इम्पोर्टेंट है और कितना इसके बन जाने से चेंज आएगी रेलवे में, महाराष्ट्र के क्षेत्र में। दोस्तों, हम लोग सभी को ही जानते हैं कि महाराष्ट्र का जो विदर्भ क्षेत्र है उसके साथ बहुत सालों से नाइंसाफ़ी की जा रही है। सारा का सारा रॉयल्टी और टैक्स का पैसा मराठवाड़ा क्षेत्र में और दूसरे डिवीज़न में खर्च कर दिया जाता है। नागपुर, अमरावती जैसे इम्पोर्टेंट शहरों में, डिवीज़न में बहुत कम ही विकास किया गया है महाराष्ट्र के अन्य क्षेत्र के मुकाबले। तो यहाँ पे रेलवे की जो इम्पोर्टेंस है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो हम लोग देख लेते हैं, ये है वो रेलवे लाइन जिसके बारे में बातें की जा रही है और उसी के बारे में आज हम लोग बातें भी करेंगे। ये वर्धा नांदेड़ रेलवे लाइन, तो ये कैसे इम्पोर्टेंस है ये देख लेते हैं। अभी के अनुसार पे आप देख पा रहे होंगे कि नागपुर से जो ट्रेनें आ रही है, जो रेलवे लाइन आ रही है, अगर वहाँ से आपको सोलापुर जाना हो या फिर दक्षिण की तरफ कहीं भी जाना हो तो फिर आपको बहुत घूम कर नागपुर से वर्धा होते हुए, वाईलेग होते हुए, फिर आप इधर से होते हुए सिकंदराबाद आ जाते हैं। लेकिन अगर आपको दूसरे रूट पे जाना है, पुणे जाना है, तो नागपुर से फिर अकोला, भुसावल, मनमाड़ और फिर ऐसे होते हुए पुणे आएंगे पूरा घूम कर। लेकिन अगर यह रेलवे लाइन बन जाता है नागपुर यवतमाल नांदेड़, तो आप यहाँ पर से डायरेक्ट लातूर आ सकते हैं और लातूर से फिर आप पुणे आ सकते हैं इस माध्यम से। और आगे चलकर जब यह रेलवे लाइन बन जाएगा तो आप ऐसे करके भी पुणे आ सकते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा शॉर्ट और एक जो इंटीरियर महाराष्ट्र है उसको भी काफ़ी हेल्प करेगा डेवलपमेंट के मामले में। अब हम लोग देख लेते हैं कि इसके बारे में लेटेस्ट न्यूज़ क्या है, कितना तैयारी हो गया है, और हम लोग इसमें ये भी देखने का प्रयास करेंगे कि क्या इसमें जो अंडर कंस्ट्रक्शन इसमें रेलवे स्टेशंस के नाम पता हैं साइट पे या फिर अपडेटेड हैं कि नहीं है। तो नांदेड़ से जो एक रेलवे स्टेशन का नाम दिख रहा है वो है अर्धपुर, और उसके आगे हम लोग बढ़ें तो एक रेलवे स्टेशन यहाँ पे पुसद आपको दिख रहा है। फिर और आगे बढ़ने पर हमें यहाँ पे एक जंक्शन देखने को मिल रहा है, दरवा मोती बाग जंक्शन, जो कि पहले मीटर गेज की लाइन हुआ करती थी। उसके बाद जब हम लोग आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे टपोना, लड़खेड़, लिंग, लसीना और फिर यहाँ पे यवतमाल आता है, जो कि एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है इस रेलवे लाइन का। यवतमाल से जब हम लोग आगे बढ़ेंगे तो देखेंगे यहाँ पे कलम्ब नाम का एक रेलवे स्टेशन है। फिर हम लोग आगे बढ़ें तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं भीड़ी, फिर देवली, और आगे बढ़ें तो फिर यहाँ पे फाइनली आप वर्धा में कनेक्शन देख पाते हैं इस रेलवे लाइन का। वर्धा में ऑलरेडी अभी जो जो भी ट्रेन दक्षिण की ओर जाती हैं वो वाई लेग से घूम कर जाती हैं, वो वर्धा जंक्शन नहीं जाती हैं। तो वर्धा में अगर यह रेलवे लाइन बन जाता है तो विदर्भ के क्षेत्रों के लिए काफ़ी ज़्यादा ये फ़ायदेमंद होगा। इसके साथ ही अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो हमारे दूसरे वीडियो वसीम बडनेरा और बैतूल रेलवे लाइन को देखना बिल्कुल ना भूलें, जो कि इसके बाद अपलोड हो जाएगी। वो रेलवे लाइन है ये बैतूल से वसीम, इसके इम्पोर्टेंस के बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे। इसके साथ हम लोग इसके साथ ही एक वीडियो और जो आने वाली है वो जलना और खदमोर करके एक रेलवे स्टेशन है उसके बारे में आएगी, वो देख लेते हैं कौन सा रेलवे स्टेशन है ये। ये है खमगांव। तो जलना खमगांव रेलवे लाइन के बारे में भी चर्चा करेंगे। इसके साथ जो मैं अभी आपको बता रहा था एक रेलवे लाइन के बारे में जो कि बन जाती है तो बहुत इम्पोर्टेंट होगा, वो है ये वाली रेलवे लाइन न्यू अस्ती और परली वैजनाथ, इस रेलवे लाइन को आप देख पा रहे होंगे, न्यू अस्थी परली वैजनाथ। तो ये तीन railway line back to back सबकी वीडियोस आने वाली है, आप इसको देख सकते हैं। तो आइए हम लोग अभी फ़िलहाल वर्धा नांदेड़, जो कि ये वर्धा नांदेड़ रेलवे लाइन है, इसके बारे में जान लेते हैं कि इस पर क्या लेटेस्ट अपडेट आई हुई है। तो दोस्तों ये देख पा रहे होंगे आप कि वर्धा नांदेड़ रेलवे लाइन को लेकर के ये जुलाई 19 का न्यूज़ है, उसे हम लोग अभी देखेंगे। उसे दोस्तों ये नागपुर से पब्लिश किया गया है। इस पे टाइम्स ऑफ इंडिया का जो ये आर्टिकल है इस पे लिखा है अनाउंस 14 इयर्स एगो, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर से मैं पढ़ रहा हूँ। Announce 14 years ago in the railway budget the 284 kilometre. तो सबसे पहला डाटा हमें मिलता है कि ये रेलवे लाइन 284 किलोमीटर का है। Wardha Nanded rail new broad gauge line is finally taking shape with 47% of the work completed. दूसरा डाटा हमें ये पता चलता है कि 47% वर्क इसका कंप्लीट ऑलरेडी हो चुका है। The project was announced in the 2008-9 budget, but even after 14 years it has not seen the light of day. During the same period many highways parallel to the same railway route have been widened and Samruddhi Mahamarg was also completed after completing land acquisition. ये यहाँ पे एक डाटा आपको दिख रहा होगा, ये यहाँ पे वर्क चल रहा है नांदेड़ लाइन का, इससे मैं डाउनलोड भी कर लेता हूँ। उसके साथ आप ये देखते होंगे कि रेलवेज़ के तरफ से फंडिंग 60%, स्टेट के तरफ से 40% दिया जा रहा है। उसके बाद फिर जब हम लोग और आगे पढ़ें तो अंग्रेजी में लिखा है central railway official said land acquisition was one of the major hurdles in the construction of the new railway line. मतलब ये कहा जा रहा है ज़मीन अधिग्रहण की जो प्रोसेस थी वो सबसे ज़्यादा बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट कर रही थी इस रेलवे लाइन के लिए। The total land required was 2139 hectare, two one three nine hectare यहाँ पे देख पा रहे होंगे। And till now over 1911 hectare means 89% of the land has been acquired.
The process of acquire the remaining two two seven hectares eleven percent is being expedited. मतलब एक हज़ार नौ सौ ग्यारह हेक्टेयर जो कि एटी नाइन परसेंट होता है वो ऑलरेडी अधिग्रहित किया जा चुका है और बाकी का ग्यारह परसेंट जो कि टू टू सेवन हेक्टेयर होता है वो अधिग्रहण करना अभी बाकी है। इसके साथ में लिखा है the railway board has sanctioned over 850 crore this year. However, meagre allocations over the years have hampered the project, which will ease the road traffic between major towns in Vidarbha and Marathwada. To expedite the project, it was granted special status in 2016. इस रेलवे लाइन को जल्दी कंप्लीट करने के लिए इसको जो है स्पेशल स्टेटस 2016 में दिया गया था। The 78 kilometre between Wardha and Yavatmal is being implemented by Central Railway. A 39 kilometre of section between Wardha Dev Deoli Bhidi Kalamb has nearly completed. Of the total escalated 3445 crore project cost, 1666 crore has been spent to complete 47% work. Central Railway officials said the electrification tender is under process. This new broad gauge line will operate through six tehsils and 90 villages in Wardha, Yavatmal, Washim, Hingoli and Nanded. तो ये टोटल न्यूज़ है जो कि निकल कर सामने आई है। आप देख पा रहे होंगे कि इस बीच में 27 रेलवे स्टेशन होगा। टोटल कॉस्ट 3446 है और डिस्टेंस 284.65 किलोमीटर एक्यूरेट है। यहाँ पे आप इसको एक पिक के थ्रू देख पा रहे होंगे कैसे इसको तैयार किया जा रहा है। एक ब्रिज का काम आप इस पे देख पा रहे होंगे। इसी के साथ दोस्तों इस रेल इस वीडियो को मैं समाप्त करता हूँ। जय हिंद, जय भारत। और आज 15 अगस्त है, आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। जो आज वीडियो देख रहे हैं, जो आज के बाद इस वीडियो को देख रहे हैं, आप लोगों को भी देश प्रेम और पैट्रियोटिक होना चाहिए। लेकिन कुछ मराठी लोग एंटी नेशनल होते हैं, तो आप लोग एंटी नेशनल ना होइए और देश और भारत देश के नागरिक बनकर रहें। मराठी कोई एथनिसिटी नहीं है, आप अपनी भारतीय होने से जाने जाते हैं। जय बिहार, जय हिंद।